बोल ये प्रेम से स्री सद्गुरू महराज की जय राम चरित्मान सार सटीक सप्तम सोपान उत्तरकान दोहा गिरिजा संत समागमा समनलाभ कछुआन बिनुहरी कृपान अहो इसो गावहि बेद पुरान बिनुहरी कृपाना हो इसो गावहि बेद पुरान स्री सीव जी स्री पार्वती जी से कहते हैं कि हे गिरिजा संतों की संगती के समान दूसरा लाव नहीं है वेद पुरान कहते हैं कि वह सत्संग बिना इस्वर कृपा के नहीं होता है फिर सीव जी राम कथा का बहुत कुछ गुण गाकर कहने लगे सोई सार्वाज्यागुनी सोई जाता सोई बहि मंगीत पंगीत जाता वही सर्वग्य हैं वही गुणी वही ज्यानी वही पिर्थिवी को सोभित करने वाला वही विद्वान और वही दाता है धार्म परायान सोई कूलत राता राम चरन जाकरमन राता वही धर्म में तत्पर हैं और वही कुल रक्षक हैं जिसका मन राम के चरनों में लगा हुआ है नीतिनी पून सोई पराम सयाना सूति सिधान तनी कते ही जाना वही निति में निपुन है वही पराम चतुर है और वेद का सिधान तो वही अच्छी तरह जानता है सोक भी कोबिद तोर नधीरा जो छल छाड़ी भज़ईर घुपीरा वही कभी विद्वान और रण धीर है जो छल छोड़ कर रगवीर राम को भजते हैं धान्य सोदेशं जहां सूरसारी धान्य नारी पती ब्रत अनुसारी वह देश धन्य है जहां गंगाजी है और वह इस्त्री धन्य है जो पाती वर्त धर्म के नुसार चलती हैं धान्य सभूपनिती जो कराई धान्य सुद्य जहने जह धरमना कराई वह राजा धन्य है जो निती से राज करता है और वह द्वीज धन्य है जो अपने धर्म से नहीं टलता है सोधन धान्य क्रकाम गती जागी धान्य पुन्य रत मती सोई पागी धन्य धन्य है जिसकी पर्थम गती अर्थात जो दान में लगता है और वह बुद्धी धन्य है जो पुन्य में लगकर पगी हुई होती है धन्य की तीन गतियां है दान भोग और नास धन्य घरी सोई या पसत संगा वह घरी धन्य धन्य है जब सत्त संग हो और वह जन्य धन्य है जब सत्त संग हो और वहlow जन्य में धन्य है और यहिस की अ किया लोद्य ख्रथ जिसमें द्विज की अभांगी पुरुन भक्ति हो सोकुल धन्य उमा सुनो जगत पूज सुपुनीत स्रीर घुबीर परायन जहिनर उपजबनेर स्रीर घुबीर परायन जहिनर उपजबनेर हे उमा सुनो वह कुल धन्य संसार में पूजे जाने योग्य और विशेश पवित्र है जिसमें राम के नम्रभग पुरुष उत्पन होते हैं इतनी कथा स्री शीव जी महराज पार्वती जी से बोले कि यदपी मैंने पर्थम यह कथा तुमसे छिपा रखी थी तथा पी जब तुम्हारे हिरदय में इसके लिए अत्यंत प्रीती मैंने देखी तब इसे तुम्हे सुनाया बोलिये प्रेम से श्री शद्गुरु महराज की जैन झाल